Baghel tutorials e education platform में आप सभी विद्यार्थियों का मैं स्वागत करता हूं। आइए देखते हैं क्या कुछ सीखने वाले हैं आज हम लोग। आप यहां देख रहे हैं केशकाल घाटी में 2.5 किलोमीटर 6 लेन टनल का काम मार्च से पहाड़ 30 लाख साल पुराना, इसीलिए धंसेगा नहीं, पेड़ ही सूखेंगे। कई खबर है, उनको जोड़कर बनाया गया है। तो आइए, यह खबर बहुत महत्वपूर्ण है आपकी परीक्षा की दृष्टि से, आवागमन से जुड़ा हुआ है, यातायात संचार व्यवस्था से जुड़ा हुआ है और यातायात संचार अर्थव्यवस्था की रीढ़ होती है, तो इसीलिए आपकी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। आइए देखते हैं क्या कुछ तथ्य हमारे पास यहाँ पर है। तो रायपुर से विशाखापट्टनम तक इकोनॉमिक कॉरिडोर बनेगा, जिसकी लंबाई 464 किलोमीटर होगी। लेकिन यह जो इकोनॉमिक कॉरिडोर होगा वह रायपुर के अभनपुर से विशाखापट्टनम तक जाएगा, रायपुर से निकलेगा, फिर यह धमतरी होते हुए, कांकेर होते हुए, केशकाल घाटी होते हुए उड़ीसा चला जाएगा और उड़ीसा के बाद यह आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम तक पहुंच जाएगा, जो इसका गंतव्य होगा। और गंतव्य में पहुंचने के बाद यह ईस्ट कोस्ट कॉरिडोर से जुड़ जाएगा। और इसकी लंबाई कितनी होगी तो 464 किलोमीटर। इसमें एक तकनीकी शब्द है इकोनॉमिक कॉरिडोर। इकोनॉमिक कॉरिडोर क्या होता है साथियों, कि जब दो इकोनॉमिक सेंटर को, जब दो अर्थव्यवस्था के केंद्र को, यानी अगर दो क्षेत्र है और दो क्षेत्र इकोनॉमिक सेक्टर में बहुत ज़्यादा प्रबल हैं या वहाँ पर आर्थिक गतिविधियां बहुत तेज हैं, आर्थिक रूप से सशक्त हैं दो क्षेत्र, तो जब उनको आपस में एक सुगम यातायात से जोड़ दिया जाता है जिसमें कोई भी हिंड्रेंस न हो और उसकी तेजी भी बहुत हो, तो उसको इकोनॉमिक कॉरिडोर कहा जाता है। आमतौर पर इकोनॉमिक कॉरिडोर में कोई भी हिंड्रेंस नहीं होता है। लोकल पॉपुलेशन के आने जाने के लिए वहां अलग व्यवस्था की जाती है, ओवरब्रिज बना दी जाती है ताकि लोकल पॉपुलेशन भी विदाउट हिंड्रेंस एक तरफ से दूसरे तरफ पार कर सके और जाने वाले भी ऊपर से पार कर सके। तो इकोनॉमिक कॉरिडोर का मतलब होता है दो महत्वपूर्ण आर्थिक गतिविधियों के केंद्र को जोड़ने के लिए हाई स्पीड सुगम यातायात के साधनों को ही इकोनॉमिक कॉरिडोर कहा जाता है। और आगे जाकर यह पूर्वी तट इकोनॉमिक कॉरिडोर से जुड़ जाएगा। अगर एक बार मानचित्र देख लें तो थोड़ा इजी हो जाएगा। ये देख रहे हैं यह रायपुर है, यह रायपुर के अभनपुर से, मैं जरा रंग को बदल लेता हूँ क्योंकि एक ही रंग हो जाएगा तो समस्या उत्पन्न होगी। यह अभनपुर है, अभनपुर से यह शुरू हुआ और यहाँ आप देख रहे होंगे कि यह आगे बढ़ते हुए यहाँ आपको दिख रहा होगा, आगे बढ़ते हुए ये आगे ऐसा बढ़ जाएगा और ये आगे यह जुड़ जाएगा। ये देख रहे हैं यह आंध्र प्रदेश आ चुका है और यह उड़ीसा है। और यहाँ देख रहे हैं कि अभनपुर से धमतरी हो जाएगा, फिर कांकेर, फिर केशकाल। यह केशकाल का पूर्वी भाग होगा और यहाँ से वह उड़ीसा होते हुए ये जो ग्रीन वाला पार्ट देख रहे हैं आप, यह ग्रीन वाला पार्ट ईस्ट कोस्ट कॉरिडोर है और यह अभनपुर और Visakhapatnam corridor east coast corridor से जुड़ जाएगा। तो इस मानचित्र को देखने से कुछ चीजें स्पष्ट हो जाती हैं। एशियाई विकास बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक इसके लिए वित्त पोषण का कार्य कर रहा है, यानी कि इसके लिए जो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है वह हमें कौन प्रोवाइड कराएगा, तो एशियन डेवलपमेंट बैंक कराएगा। एशियन डेवलपमेंट एक बहुराष्ट्रीय या फिर अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जो विकासशील देशों को बहुत ही कम दर पर और लंबे समय तक के लिए ऋण उपलब्ध कराता है। आगे बढ़ते हैं, यह छत्तीसगढ़ में कहीं कहीं पर 4 लेन, कहीं कहीं पर 6 लेन, तो अभी जो भी होगा वो लेन ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन सुरंग की लंबाई महत्वपूर्ण है। कितनी है, तो 2.5 किलोमीटर है। और जब यह सुरंग बन जाएगी तो यह छत्तीसगढ़ की सबसे लंबी सुरंग होगी और यही इसका रिकॉर्ड आपकी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण हो जाएगा। जब कोई चीज़ पहली स्थान पर आ जाती है तो उसकी महत्ता बढ़ जाती है, इसीलिए लोक सेवा आयोग उस तथ्य को परीक्षा में पूछता है। और ये तो मैं पहले ही बात कर चुका हूं कि जो घटना होते हैं, जो घटना से जुड़े तथ्य होते हैं वो प्रारंभिक परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण होते हैं और जो घटना के परिणाम होते हैं वो मुख्य परीक्षा की दृष्टि से। जब यह टनल बन जाएगा तो जब लोगों को आवागमन में सुविधा होगी, जब छत्तीसगढ़ के व्यापारी बड़े ही आसानी से विशाखापट्टनम पहुंच जाएंगे, विशाखापट्टनम में विदेशों से आयातित वस्तुएं जब बहुत जल्दी रायपुर पहुंचेंगी तो वो तो मुख्य परीक्षा का विषय होगा, वहां से प्रश्न पूछे जाएंगे। लेकिन अभी यहाँ पर तथ्यों पर जोर देना है आपको प्रारंभिक परीक्षा के लिए, और घटना के परिणाम को आगे देखते जाएंगे हम लोग। तो इसकी लंबाई कितनी है, 2.5 किलोमीटर है। और ये कहाँ पर है, तो यह केशकाल के पूर्वी भाग में है। और कौन कौन से घाट है, तो सुनकी घाट है और सालूर घाट जो पार करना होता। अभी अगर ये अभी जो अगर हम लोगों को जाना है अभनपुर से विशाखापट्टनम, तो जब केशकाल आएगा तो यहाँ पर आप देख रहे हैं सुनकी और सालूर घाट को पार करना पड़ेगा, ऊपर से पार करना पड़ेगा। और जब ऊपर से जाएगा तो वहां गाड़ियों की लंबी लाइन लगती है, दुर्घटना होती है, समय ज्यादा लगता है और आर्थिक लागत बढ़ जाती है। लेकिन सुरंग बन जाएगा तो पहाड़ ऊपर रहने दीजिए, आप नीचे से ही चले जाइए, नीचे से तो चले जाएंगे, लेकिन पर्यावरण को भी ध्यान रखना होगा। अभी वहां पर जो अध्ययन हुआ है केशकाल का, वहां अध्ययन से पता चला है कि जो केशकाल में जो चट्टाने हैं वो ग्रेनाइट से बनी हुई है। ग्रेनाइट एक प्रकार का आग्नेय चट्टान होता है। आग्नेय चट्टान में भी यह इंट्रूसिव रॉक होता है। इंट्रूसिव रॉक का मतलब है साथियों यह भूपर्पटी के अंदर निर्मित होता है। अभी अगर देखें हम लोग तो ये मैग्मा पाइप है और मान लीजिए कि ज्वालामुखी का उद्गार हुआ, यह ज्वालामुखी का उद्गार होने से यहाँ पर गैस, धूल कण और कुछ तरल पदार्थ निकलता है जिसे हम लोग मैग्मा कहते हैं, लावा कहते हैं, और यह बाहर आकर जम जाता है और बाहर आकर शीतल होकर जम जाएगा तो यहाँ एक चट्टान बनेगी, उसको आग्नेय चट्टान कहा जाता है। और आग्नेय चट्टान में भी किस प्रकार का चट्टान, तो बेसाल्ट चट्टान होता है। लेकिन यह मैग्मा पाइप तो प्लास्टो का बना नहीं है कि जब यह ऊपर की तरफ जाएगा तो कहीं तो थोड़ा बहुत लीक होगा और यह लीक होने से भी कुछ चट्टान बनते हैं और इस अंदर वाले चट्टान को ही ग्रेनाइट कहा जाता है। तो ग्रेनाइट एक प्रकार का आग्नेय चट्टान है, लेकिन इंट्रूसिव रॉक है, यानी कि भूपर्पटी के निचले भाग में होती है, जो बहुत मजबूत होती है। तो अध्ययन से पता चला है कि ये जो केशकाल घाटी है वहां पर ग्रेनाइट प्रकार के चट्टान पाए जाते हैं। अभी इस एक्सप्रेसवे का या इस इकोनॉमिक कॉरिडोर का निर्माण कौन कर रहा है, तो भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण कर रहा है, National Highway Authority of India. ये National Highway Authority of India की स्थापना 1995 में हुई थी और कैसे हुई थी, तो National Highway Authority of India Act 1988 के तहत हुई थी। और इसका निर्माण किसके तहत किया जा रहा है, तो भारतमाला प्रोजेक्ट के तहत किया जा रहा है। भारतमाला प्रोजेक्ट क्या है, तो अभी जो हम लोग के पास एग्जिस्टिंग नेशनल हाईवे है, जो पहले से ही हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसको ही और दक्ष बनाना है। ध्यान रखिए, भारतमाला परियोजना के तहत जो देश भर में नेशनल हाईवे है उनको और एफिशिएंट बनाना है, उनको और अधिक मजबूत करना है, तो उसी के लिए चलाया गया है क्या, भारतमाला प्रोजेक्ट। अभी उसको कैसे मजबूत करेंगे, जो एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको, जो ऑलरेडी बिल्ट है उनको कैसे मजबूत करेंगे, तो उनको इकोनॉमिक कॉरिडोर में बदलकर, उनको ग्रीन फील्ड इकोनॉमिक कॉरिडोर में बदलकर, उनको फीडर कॉरिडोर में बदलकर। तो भारतमाला परियोजना को ध्यान रखिए।
निर्माण नहीं है, जो पहले से ही निर्माण हुए हैं उन्हीं को अधिक दक्ष बनाई को बढ़ाना है, जो बीच बीच में हिंडरेंस आता है, हर्डल्स आता है, उसको दूर करना है, उसी के लिए भारतमाला परियोजना चलाई गई थी। तो साथियों, यह छत्तीसगढ़ के पहले सबसे लंबी सुरंग से जुड़े तथ्य हैं जो आपको अपने परीक्षा के लिए जरूर ध्यान में रखना चाहिए। आगे मैं बढ़ता हूं और इससे जुड़े प्रश्न को हम लोग हल कर लेते हैं। MAP को तो आपने देखा ही, MAP को ध्यान में रखिएगा यह किस किस जिले से होकर जा रहा है। तो रायपुर से निकल रहा है, रायपुर से निकलने के बाद धमतरी जिला, धमतरी के बाद कांकेर जिला, कांकेर के बाद कोंडागांव जिला केशकाल वाले भाग से, और फिर यह उड़ीसा होते हुए विशाखापट्टनम से जुड़ जाएगा और विशाखापट्टनम से ही ईस्ट कोस्ट कॉरिडोर निकलती है, उससे कनेक्ट हो जाएगा। टोटल 3 सुरंग बनने हैं, 3 सुरंग में से 2 सुरंग उड़ीसा में बनने हैं। ये वाला जो देवड़ी मुड़ी वाला पार्ट है, यहाँ पर 2 सुरंग बनने हैं। और ये भी एक ध्यान रखने की बात है कि टोटल लंबाई तो 464 किलोमीटर है। इस 464 किलोमीटर में से 124 किलोमीटर छत्तीसगढ़ से होकर जाएगा। आइए इससे जुड़े प्रश्न को हम लोग हल कर लेते हैं। छत्तीसगढ़ की पहली 4 लेन सुरंग के लिए विचार कीजिए। एशियाई विकास बैंक द्वारा वित्त पोषण में सहायता की जा रही है, तो जी हाँ, ये कथन सही है। केशकाल घाटी के पूर्वी भाग में सुरंग का निर्माण किया जा रहा है, तो ये भी सही है, पूर्वी भाग में ही हो रहा है। आप देखे थे, हम लोगों ने देखा था मानचित्र में सुरंग रायपुर से हैदराबाद एक्सप्रेसवे में किया जा रहा है, तो गलत है। सुरंग का निर्माण रायपुर से लेकर Visakhapatnam expressway greenfield economic corridor में किया जा रहा है। इसका निर्माण भारतमाला परियोजना के तहत किया जा रहा है, तो यह कथन सही है, यानी कि कथन 1, कथन 2 एवं कथन 4 सही है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आप सभी का धन्यवाद।